मैं आपको एक तस्वीर दिखाना चाहता हूँ। आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं राहुल गांधी अखिलेश यादव के साथ, और ये चुनावों की बात की तस्वीर है। और नीचे आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार के साथ हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगले प्रधानमंत्री बनने वाले हैं, मगर फिर भी इनके चेहरे की मायूसी देखिए। और दूसरी तरफ राहुल गांधी को निन्यानवे सीटें मिली हैं, सौ सीटें भी नहीं मिली हैं। हालाँकि अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश में सुपड़ा साफ कर दिया है भारतीय जनता पार्टी का, मगर चेहरे पर मुस्कान देखिए, यानी कि सरकार बनाने जा रहे हैं, मगर फिर भी चेहरे पर एक शिकन है। बदले बदले से मेरे सरकार नजर आते हैं। और कई लोग बदल रहे हैं दोस्तों। जी न्यूज क्या कर रहा है? जी न्यूज जो कि पहला गोदी मीडिया माना जाएगा, वो किस तरह से बाकी गोदी मीडिया न्यूज चैनल्स की पोल खोल रहा है, उसकी चर्चा कुछ देर बाद, मगर सबसे पहले कुछ तस्वीरें मैं आपको दिखाना चाहूँगा दोस्तों। ये तस्वीर आप देख रहे हैं, ये 2019 की तस्वीर है जब प्रधानमंत्री जीत कर आए थे। दोनों हाथ उठे हुए हैं, साथ में अमित शाह है। अब थोड़ा जूम इन कीजिए, आप प्रधानमंत्री का चेहरा देखिए दोस्तों, चेहरे पर खुशी। अब एक वीडियो दिखाता हूँ मैं आपको। यह है चुनावी नतीजों की शाम जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भाजपा के कार्यालय आते हैं। चेहरे पर एक मुर्दनी है। अगर थोड़ा ध्यान से देखें तो आँखों में हल्की सी नमी भी दिखाई दे रही है, यानी कि ऐसा लग रहा है कि आँसू बस टपकने वाले हैं। अब एक और तस्वीर देखिए दोस्तों, चुनावों से पहले की और चुनावों की बात की, और इस तस्वीर में आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उनके एलाइज के साथ देख रहे हैं। चलिए मैं आपकी और मदद करता हूँ, पूरे स्क्रीन पर इस तस्वीर को देखिए। चुनावों से पहले की प्रधानमंत्री की तस्वीर और चुनावों की बाद की प्रधानमंत्री की तस्वीर, खासतौर से किस तरह से वो अपने सहयोगियों के साथ खड़े हैं। चुनावों से पहले आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री बीचों बीच हैं, उनकी एक तरफ नड्डा हैं और काफी दूरी पर बाकी जो सहयोगी दल के तमाम नेता हैं, दूर दूर खड़े हैं। प्रधानमंत्री बीचों बीच हैं। यह स्पष्ट किया जा रहा है इस तस्वीर के जरिए कि प्रधानमंत्री से बड़ा कोई नहीं। अब जो दूसरी तस्वीर है, जो कल ही की तस्वीर है, आप देख सकते हैं कि चंद्रबाबू नायडू भी हैं, नीतीश कुमार भी हैं और सब सटे हुए हैं। प्रधानमंत्री ने एक अलग जैकेट पहना हुआ है, बस यही फर्क साबित कर रहा है उनमें और बाकी नेताओं में। मगर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर वाकई एक गठबंधन की सरकार दिखाई दे रही है। ऐसा क्यों हुआ दोस्तों? ऐसा इसलिए हुआ है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अब वो ताकत नहीं रही। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने सरकार के भविष्य के लिए तेलुगु देशम पार्टी और नीतीश कुमार पर आश्रित हैं, क्योंकि बहुमत से भाजपा 32 सीटें दूर है।
यह फर्क होता है संपूर्ण बहुमत की सरकार या संपूर्ण बहुमत की पार्टी वाली सरकार और एक ऐसी पार्टी जो आश्रित है अपने सहयोगी दलों पर। जज्बात बदल गए, हालात बदल गए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बॉडी लैंग्वेज बदल गई। जीत के बावजूद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की आँखों में आँसू हैं और क्यों? क्योंकि उत्तर प्रदेश, जहाँ पर इन्होंने धर्म की राजनीति खेली है, उन्होंने भाजपा को एक करारा तमाचा मारा है, एक करारा सबक दिया है कि आपको मुद्दों पर आना पड़ेगा। बेरोजगारी, महँगाई, असली मुद्दों की बात करनी पड़ेगी। हिंदू मुसलमानों को बांटकर, माहौल में जहर फैलाकर आप अपनी राजनीति नहीं कर सकते हैं। मगर बड़ा सवाल कि क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सबक लेंगे? इस सवाल का जवाब कुछ देर बाद मैं आपको दूँगा दोस्तों, मगर यह बयार कुछ बदल रही है। अब मैं आपको एक क्लिप दिखाना चाहता हूँ, जी न्यूज का करीब एक डेढ़ मिनट का क्लिप है। इसमें देखिएगा किस तरह से इनकी एंकर जो हैं और इनके साथ एक और मेल एंकर हैं, वो एग्जिट पोल्स को लेकर बाकी न्यूज चैनल्स को एक्सपोज कर रहे हैं। ये क्लिप देखिए, फिर मैं उसकी चर्चा करता हूँ। देखिए,
बिल्कुल प्रत्यूष और इससे जुड़े हुए सवाल कही है। पहला सवाल, स्टॉक मार्केट के बड़े निवेशकों के कहने पर आपने एग्जिट पोल दिखाया क्या? लाखों लोगों के घरों में चूल्हा नहीं जलेगा तो फिर जिम्मेदार कौन होगा? जब आपने जी न्यूज छोड़कर इंडिया टीवी शुरू किया था तो उस वक्त गुजरात के मुख्यमंत्री रहे नरेंद्र मोदी ने आपको पैसा दिलाया, इसलिए आपने ऐसा एग्जिट पोल दिखाया।
ऐसा सुना गया है कि कुछ साल पहले प्रधानमंत्री आपसे नाराज हो गए थे तो स्वर्गीय अरुण जेटली के कहने पर मुंबई के एक बिजनेसमैन ने आपकी पीएम मोदी से सुलह कराई थी। ये सवाल है कई न्यूज चैनल और उनके मालिकों से।
और ये सवाल हम इंडिया टीवी के मालिक रजत शर्मा से पूछ रहे हैं। और क्या आपने अपने पति, ये हम न्यूज 24 के अनुराधा प्रसाद से सवाल पूछ रहे हैं। जो पहले सवाल थे तो वो इंडिया टीवी से हमने पूछे थे और अब ये न्यूज 24 से कि क्या आपने अपने पति राजीव शुक्ला के कहने पर यह एग्जिट पोल चलाया? राजीव शुक्ला बीसीसीआई के उपाध्यक्ष हैं और गृहमंत्री अमित शाह के बेटे जय शाह सचिव है। क्या बीसीसीआई वाली दोस्ती के दबाव की वजह से गलत एग्जिट पोल दिखाया गया?
अब ये देखिए, अब आगे अगला सवाल है एबीपी न्यूज से। कुछ दिन पहले आपके संस्थान में एक संपादक को रखवाया गया जिन्हें आपने निकाल दिया था, क्या उनकी सलाह पर एग्जिट पोल चलाया?
तो एबीपी के मालिक अतिदेव सरकार से जी न्यूज का यह सवाल है कि आपको विज्ञापन देने वालों को सिस्टम से विज्ञापन देने से मना कराया गया था, क्या उन विज्ञापन देने वालों को वापस लाने के लिए आपने ऐसा किया? लोगों को हुई लाखों करोड़ के नुकसान की भरपाई आखिर कौन करेगा?
और अब आज तक के मालिक अरुण पुरी से ये सवाल है, अरुण पुरी से आज तक के मालिक अरुण पुरी से ये सवाल है, एग्जिट पोल का असर शेयर मार्केट पर पड़ेगा क्या? एग्जिट पोल का असर देश की जनता पर पड़ेगा? ये एग्जिट पोल सच्चाई के आसपास भी नहीं है। ये आज तक के मालिक अरुण पुरी से ये सीधा सवाल है, जो लोगों के सेंटिमेंट और उनके साथ खेला गया शेयर मार्केट अचानक से एग्जिट पोल पर अचानक से बढ़ा और उसके बाद ठीक काउंटिंग वाले दिन वो सीधे गोता लगाता है।
बिल्कुल, और ऐसा माना जा रहा है कि एग्जिट पोल्स की वजह से लाखों लोगों को करोड़ों रुपए का चूना लगा है। क्या आज तक के एग्जीक्यूटिव एडिटर इन चीफ कली पुरी को नहीं पता था? पहला सवाल कि एग्जिट पोल का असर शेयर मार्केट पर पड़ेगा, एग्जिट पोल का असर देश की जनता पर पड़ेगा, ऐसा कहा जा रहा है। एग्जिट पोल सच्चाई के आसपास भी नहीं है।
यानी कि आप देख सकते हैं जी न्यूज यहाँ इंडिया टुडे से सवाल पूछ रहा है, प्रदीप गुप्ता से सवाल पूछ रहा है, अन्य बाकी तमाम न्यूज चैनल से उनके एग्जिट पोल्स पर सवाल पूछ रहा है।
कि जो आपने 400-400 सीटें दी थी, क्या उसका मकसद यह था कि आप शेयर बाजार में घोटाला कर सकें? यह तो कल्पना से भी विचित्र हो गया दोस्तों। और ऐसा क्यों हुआ है? देखिए, आपको समझना पड़ेगा कि तमाम गोदी मीडिया न्यूज चैनल्स का एक मालिक, और वो है भाजपा। और भाजपा में भी प्रधानमंत्री कार्यालय का एक अधिकारी है जिसका नाम है हिरेन जोशी। ये हिरेन जोशी इन पर पूरी तरह से कंट्रोल रखता है। मगर जैसे ही बहुमत से दूर हुई है भाजपा, अब गोदी मीडिया में गैंग वॉर शुरू हो गया है। आप देख रहे हैं किस तरह से पोल खोल रहा है जी न्यूज। इनके न्यूज एंकर्स ने प्राइम टाइम में बार बार जहर घोला था, पत्रकारिता को शर्मसार किया था। मगर आज कम से कम एग्जिट पोल्स को लेकर, उसकी हकीकत को लेकर वो दूसरों की पोल खोल रहे हैं। हालाँकि मैं स्पष्ट कर दूँ, जी न्यूज का जो पहला एग्जिट पोल आया था उसमें उन्होंने भी करीब 380 से 370 सीटें भाजपा के गठबंधन को दे दी थी, मगर बाद में उन्होंने इसमें सुधार लाए और ये जो 380-390 का फिगर था वो 305-310 पर आ गया। इसीलिए ये लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं। क्या इसका अर्थ यह हुआ कि गोदी मीडिया सुधरने वाला है? मैं एक बात स्पष्ट कर दूँ दोस्तों, अगर गोदी मीडिया सत्ता से सवाल करने लगे तो मैं उनका स्वागत करूँगा, दिल से स्वागत करूँगा, अपने मंच पर उनकी तारीफ करूँगा। मगर आप भी जानते हैं ये इतना आसान नहीं, ऐसा होने नहीं वाला है। मगर क्या ये शुरुआत है? क्योंकि मैं नहीं भूला हूँ दोस्तों, जब ये एग्जिट पोल आया था तब किस तरह से आज तक न्यूज चैनल्स के दो पत्रकार यूट्यूबर्स और विपक्ष का मजाक उड़ा रहे थे। वो ये तक कह रहे थे कि ये जो बेरोजगारी, महँगाई, लोकतंत्र खतरे में है, ये जो तमाम मुद्दे यूट्यूबर्स उठाते हैं, यानी कि अभिसार शर्मा, रवीश कुमार उठाते हैं, एग्जिट पोल्स ने उनकी पोल खोलकर रख दी है। और यही नहीं, इसी क्लिप में एक पापा की परी हैं जो ये कहती हैं कि हमें इन यूट्यूबर्स की बात करने की जरूरत नहीं है। मैं आपको ये क्लिप दिखाना चाहूँगा दोस्तों, उसे देखिए और फिर मैं उसकी चर्चा करता हूँ। देखिए।
और एक ऐसी लहर चलाने की कोशिश की जैसे कि देश में अंदर जमीन पर प्रधानमंत्री मोदी के लिए एक बड़ा नेगेटिव माहौल है और लोग बड़े परेशान हैं, संविधान खतरे में आ गया है, हमारे सारे इंस्टीट्यूशंस खतरे में आ गए हैं, बड़े बड़े नेताओं को जेल में डाल दिया, इससे लोग बड़े नाराज हैं, अर्थव्यवस्था, बेरोजगारी, ये सारे जितने मुद्दे थे, लोकतंत्र खतरे में आ गया है, आज़ादी हमारी खतरे में आ गई है, ये हमारे आखिरी चुनाव होंगे अगर ऐसा हो गया कि अगर प्रधानमंत्री जीत गए तो। अब ये सारे लोग क्या करेंगे?
<laughs> चलिए, उनकी चिंता वो खुद करें, उनकी चिंता हमें करने की जरूरत नहीं है।
नहीं नहीं अगले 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 यूट्यूब की चिंता अगले अगले उनके
हाँ
और
अगले वीडियो की वो
तो
ना मैं मानती हूँ कि
कीजिए।
तो अंजना
हमें उनको इतना स्पेस देना चाहिए कि आज तक जैसे चैनल पर हमें उन पर चर्चा करने।
अंजना लेकिन उन्हें उन्हें अब अपना अपने अगले वीडियो।
बाद में दोस्तों, इस क्लिप की खासी आलोचना हुई थी। विपक्ष ने और सभ्य समाज के कई लोगों ने कहा था कि भाई असली मुद्दे तो बेरोजगारी, महँगाई है ना। और जब नतीजे आए और नतीजे एग्जिट पोल्स के बिल्कुल उलट थे, भाजपा को अपने दम पर बहुमत नहीं मिला, तब इस क्लिप का हवाला दिया जा रहा था। और मैं नहीं भूला हूँ जब पवन खेरा ने इसी मंच पर जाके उस महिला पत्रकार से सवाल किया तो वो पलटकर यह कहती हैं कि मैं विपक्ष के लिए नहीं कह रही थी, मैं तो यूट्यूबर्स के लिए कह रही थी। सुनिए उन्होंने क्या कहा।
ये अच्छी बात नहीं।
पवन जी पवन जी पवन जी नहीं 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 आप गलत कोट कर रहे हैं और ऐसा आपके कई लोग कर रहे हैं और बहुत सारे लोग ज़बरदस्ती डाल रहे हैं। वो यूट्यूबर्स पर जब मेरे को एंकर ने टिप्पणी शुरू की कि जो यूट्यूबर्स हैं वो ये कहते थे वो कहते थे तब मैंने उनके लिए ये कहा था कि आज तक जैसे चैनल पर हम पाँच मिनट यूट्यूबर्स क्या कर रहे हैं इस पर चर्चा ना करें।
ठीक है, चलिए वो अच्छी बात।
तो अच्छा हुआ आपने बात कह दी तो मैंने उसको क्लैरिफाई कर दिया।
फिर मैं फिर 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 मैं फिर मैं इस इस बात को वापस लेता हूँ।
कांग्रेस पार्टी के गेस्ट आते हैं मेरे शो में और मुझे किसी को सफ़ाई देने की ज़रूरत है नहीं लेकिन वो टिप्पणी यूट्यूबर्स के लिए थी।
इस इस बात को मैं।
अगर मेरे जैसे यूट्यूबर्स असली सवाल उठा रहे हैं, बेरोजगारी, महँगाई, लोगों के मुद्दे जनता के सामने रख रहे हैं ना, और अगर तुम नहीं रख रहे हो तो तुम्हें आनी चाहिए शर्म। तुम पत्रकारिता नहीं कर रहे हो, तुम एक पॉलिटिकल पार्टी की सेवा कर रहे हो, उनके प्रवक्ता बने हुए हो। तुम्हें अपने गिरबान में झाँक के देखने की ज़रूरत है कि पिछले पाँच दस सालों में इन तमाम डिबेट्स में तुम एक सुपारी लेकर चलते हो विपक्ष के खिलाफ। इन डिबेट्स में तुम्हारी लड़ाई जो है वो सिर्फ़ विपक्ष के नेताओं के साथ होती है, जिससे पता चलता है कि तुम्हारा एजेंडा क्या है। यह वही महिला पत्रकार है जिसने बाकायदा एक शो किया था, इंडिया के पापा। अब ज़ाहिर सी बात है दोस्तों, इस देश में दो ही लोग हैं जिन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इंडिया का बाप बताया था। एक संबित पात्रा, आपको याद होगा, जब उनकी बहस हो रही थी कन्हैया कुमार से, और दूसरा ये मोहतरमा। ये मोहतरमा कह रही है कि हमें यूट्यूबर्स को तरजीह देने की ज़रूरत नहीं है, हमें आपकी ज़रूरत भी नहीं है। हमारी जो पहुँच है लोगों तक बहुत सीमित है, मगर इस सीमित पहुँच के बावजूद हमारे सवालों से आप लोग हिल गए हैं, क्योंकि आप जनता के सवाल नहीं उठा रहे हैं। और जब मैं सीमित पहुँच की बात करता हूँ ना दोस्तों, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ मैं क्या कह रहा हूँ। अगर सौ लोग हैं तो इन सौ लोगों में से पिचानवे लोगों तक यही गोदी मीडिया का जहर पहुँचता है। वो जो पाँच लोग हैं ना, बाकी पाँच लोग, उन तक अभिसार शर्मा, ध्रुव राठी, रवीश कुमार पहुँचते हैं। इसीलिए प्राइम टाइम में जहर है, इसीलिए देश का एक बहुत बड़ा वर्ग ब्रेन वॉश्ड है नफरत और हिंदू मुस्लिम मुद्दों से। अगर मेरे जैसे पत्रकार पिचानवे फ़ीसदी लोगों तक पहुँच रहे होते तो आज इस देश की जनता मुद्दों पर भाजपा से सवाल कर रही होती, सरकार से सवाल कर रही होती है। मगर पिछले दस सालों में जिस तरह से ब्रेन वॉश किया गया है, इनके तमाम प्राइम टाइम शोज़ की वजह से असली मुद्दे आपके सामने नहीं आ रहे हैं।
मगर जो ग्रामीण इलाके हैं, जो बेरोजगारी महँगाई से त्रस्त हैं, जो अग्निवीर योजना से नाराज हैं, उन पर इस प्राइम टाइम के जहर का कोई असर नहीं पड़ रहा है। जो शहरी इलाके हैं, जिनकी जो जिंदगी है वो थोड़ी ज्यादा सुकून में है, वो इस प्राइम टाइम के जहर को देखकर खुश हैं, जहाँ पर इन पापा की परियों या उस तिहाड़ी का प्रभाव दिखाई देता है। और दूसरी बात, इन पापा की परियों से मैं सवाल पूछना चाहता हूँ, वो कौन सी पापा की परी थी जो जहांगीरपुरी में जब बुलडोजर से गरीबों का घर तोड़ा जा रहा था सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बावजूद, वो कौन सी पापा की परी थी जो बुलडोजर पर चढ़ गई थी? और इसलिए चढ़ गई थी क्योंकि उसे अपने पति का ट्रांसफर रुकवाना था। वो कौन से ही पापा की परी थी जो एक न्यूज चैनल में काम करने के बावजूद समानांतर तौर पर अपना एक बिजनेस चलाती है जो उसके चैनल के नियमों के खिलाफ है, और उस बिजनेस में उसे भाजपा के कुछ मंत्रियों की मदद मिलती है। ये कौन सी पापा की परी है? ये वो पापा की परी जवाब दे जिसका चेहरा भी कुछ देर पहले आपने देखा था। कौन है वो? अब आप समझे दोस्तों, अब आप समझे ये लोग मुद्दा क्यों नहीं उठाते हैं, क्योंकि ये लोग डरे हुए हैं, ये लोग डरे हुए हैं, इसीलिए वो मेरे जैसे पत्रकारों से ईर्ष्या कर रहे हैं जिनकी पहुँच इनसे बहुत कम है। मैं आपको एक क्लिप दिखाना चाहता हूँ दोस्तों, रिपब्लिक का संपादक जो खुद प्राइम टाइम में जहर उगलता है, वो खुद एक डिबेट में कह रहा था कि यूट्यूबर्स तो मुश्किल से 10 लाख लोगों तक पहुँचते हैं, हम 140 करोड़ भारतीयों तक पहुँचते हैं। सुनिए वो क्या कह रहा था।
गोस्वामी आपको बता रहा हूँ, अरे यूट्यूब में कितने भारतीय हैं, कितने लोग हैं जो सुबह शाम वो यूट्यूब में खबर देखते हैं। नहीं, लोग टीवी पे खबर देखते हैं। भारत में आप समझ लीजिए यूट्यूब एक बहुत बड़ी वायरल वीडियो हो गई तो कितने वो लोग देखेंगे? दस लाख देखेंगे। दस लाख की संख्या एक सौ चालीस करोड़ भारतीयों के बीच में दस लाख होता क्या है?
यही गणित है, यही।
ये point zero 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 one percent ही नहीं है। इसलिए ये जो हमारी ऑब्सेशन हो गई हमारी सोसाइटी में, यूट्यूब पे बोला, अरे कौन देखता है इन यूट्यूब वालों को? इनको डॉलर में पैसा मिलता है, वो जितने भारत के खिलाफ बोलेंगे उतने ज्यादा डॉलर इनको मिलेंगे। ये सच्चाई है। ये भाई इनके लिए बहुत बड़ी कॉमर्स है, ये पैसे बनाने का तरीका है, इनकी कोई राष्ट्रभक्ति नहीं है। मैं इन यूट्यूबर्स को नहीं मानता।
यह भी बौखलाहट की एक और मिसाल है। मैं फिर कहता हूँ, अगर हम कम लोगों तक पहुँचते हैं तो ये सरकार हम पर अंकुश डालने की क्यों कोशिश करती है? हम पर इनकम टैक्स की रेड क्यों मारती है? ईडी के जरिए हमें क्यों परेशान करती है? Delhi police anti terror cell के जरिए हम पर क्यों निशाना साधती है? H W news, Quint, NewsClick पर निशाना क्यों साधती है? ये सवाल किए जाएँगे ना। अगर हमारी पहुँच कम है, अगर हमारा कोई औचित्य नहीं है, अगर हम इररेलेवेंट हैं, हकीकत यह दोस्तों, भाजपा जो बहुमत से दूर रह गई है, सही मायने में ये पत्रकार इररेलेवेंट हो रहे हैं और अब इनमें ही गैंग वॉर शुरू हो गया है। और आज मैं एक भविष्यवाणी करना चाहता हूं, हर गुजरते दिन के साथ इनका रेलेवेंस, इनका औचित्य खत्म होता जाएगा, क्योंकि ये लोग मुद्दे नहीं उठा रहे हैं, जनता के मुद्दे नहीं उठा रहे हैं। और ये अब भी अगर सुधर जाएं तो ये अपना वजूद बचा सकते हैं। अगले पांच साल इनके सामने एक और इम्तिहान है। अगर अगले पांच साल ये गोदी मीडिया आपके मुद्दे उठाएगा ना दोस्तों, तो ये अपनी साख बचा सकता है। मगर अगर ये लोग इसी तरह से एक पॉलिटिकल पार्टी की नौकरी बजाते रहे, उनकी सुपारी लेकर विपक्ष पर निशाना साधते रहे, तो कुछ नहीं होने वाला है। आपने प्रधानमंत्री का चेहरा देखा जिसका मैंने जिक्र किया, आंखों में नमी थी बावजूद इसके कि वो एक बार फिर प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं। अब कई लोग ये कह रहे हैं कि अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एजेंसीज का इस्तेमाल नहीं करेंगे, जोर आजमाइश नहीं करेंगे, अपने विरोधियों को जेल में नहीं भेजेंगे। तो क्या यह ऐसा होगा? यकीनन दोस्तों, चूंकि अब भाजपा के अपने दम पर बहुमत नहीं है, तो जाहिर सी बात है उन पर दबाव होगा। नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू उन पर लगातार दबाव बनाएंगे। अब देखना यह है कि जब मंत्रालय बांटे जाते हैं तो कौन से मंत्रालय किसके पास जाते हैं। कुछ दिनों पहले खबर आई थी कि चंद्रबाबू नायडू ये दबाव बना रहे हैं कि होम मिनिस्ट्री अमित शाह को ना दी जाए। अगर ऐसा हो जाता है ना दोस्तों, इससे यह प्रमाणित होगा कि सहयोगी दलों का दबाव प्रधानमंत्री मोदी पर काम कर रहा है। मगर कई लोग ये कह रहे हैं कि अब प्रधानमंत्री एजेंसीज का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो मेरा क्या जवाब है मैं आपको बताता हूं। यकीनन पहले की तरह प्रधानमंत्री मोदी ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि अब भाजपा अपने दम पर उसे बहुमत नहीं मिला है। मगर आप ये नहीं भूल सकते दोस्तों, और बहुत ध्यान से सुनिएगा, प्रधानमंत्री का जो वर्चस्व है, उनका जो वजूद है ना, वो इसी मीडिया के फॉल्स और झूठे प्रोपेगेंडा की वजह से। उनका जो वजूद है वो इन्हीं agencies CBI, income tax, NIA, ED की दबंगई की वजह से है। अगर इनकी दबंगई नहीं रहेगी तो प्रधानमंत्री का डर नहीं रहेगा। अब एक और बात पर गौर कीजिए, आने वाले दिनों में आप देखिएगा इंडिया गठबंधन में ऐसी कई पॉलिटिकल पार्टीज हैं जिनके एक दो सांसद हैं, जैसे आम आदमी पार्टी है, दो तीन सांसद हैं, और कई ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज हैं जिनके दो दो तीन तीन सांसद हैं। आप देखिएगा, साम दाम दंड भेद से इन पर दबाव बनाया जाएगा। एजेंसीज का दबाव, पैसे का लोभ, ये तमाम चीजें काम करने वाली हैं। पूरी कोशिश की जाएगी, पूरी कोशिश लगातार की जाएगी कि विपक्ष के छोटे छोटे दलों को अपनी तरफ लाया जाए, भाजपा में शामिल किया जाए और फिर बाय इलेक्शंस में भाजपा यहां जीत जाए, ताकि अगले दो ढाई सालों तक भाजपा अपने दम पर बहुमत हासिल कर ले। ऐसा हो सकता है और ऐसा शायद हो भी जाए, मगर इसका जनता में क्या संदेश जाएगा? जनता में संदेश जाएगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ताकत है तो एजेंसीज की वजह से है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ताकत है तो किसकी वजह से है? गोदी मीडिया की वजह से है। अगर यह सब ना हो तो फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चेहरा मुरझा जाता है, जैसा कि उस शाम को हमने देखा था। अगर यह सब ना हो तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की आँखों में आँसू होते हैं। तब प्रधानमंत्री जय श्री राम भी नहीं कहते हैं। आपको याद है कि नहीं, जिस दिन नतीजे आए थे शाम को प्रधानमंत्री भाजपा के कार्यालय पहुँचते हैं और जय श्री राम का नारा भी नहीं लगाते हैं। नारा कौन सा लगाते हैं? जय जगन्नाथ। क्यों? क्योंकि उन्होंने उड़ीसा में सरकार बना ली थी। राम को भूल गए सिर्फ इसलिए कि आपको अयोध्या में या यह कहा जाए फैजाबाद में हार का सामना करना पड़ा, सिर्फ इसलिए कि उत्तर प्रदेश ने आपको धूल चटा दी, गठबंधन को, महागठबंधन को जो है 43 सीटें मिल गई, सिर्फ इसलिए अब आप राम को भूल जाएँगे। इसीलिए मैं आपसे बार-बार कहता रहा हूँ कि जो लोग राजनीति में धर्म का इस्तेमाल करते हैं उन्हें पहचानिए। इनके मन में राम के लिए कोई प्यार नहीं है। अगर प्यार होता तो उस शाम प्रधानमंत्री भारत माता की जय के नारे के साथ-साथ जय श्री राम के नारे भी लगाते, मगर उन्होंने नारा लगाया जय जगन्नाथ का, क्योंकि उड़ीसा में सरकार बन गई थी। और अगर 5 साल बाद उड़ीसा में सरकार नहीं रहती है तब ये जगन्नाथ को भी भूल जाएँगे। याद है कि नहीं प्रधानमंत्री ने क्या नारा लगाया था? फिर से सुनिए।
जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ।
भूल गए राम को। इस तरह से राजनीति अपॉर्चुनिस्ट है, इस तरह से भाजपा अवसरवादी है, जिसका नमूना मैंने आपके सामने देखा। अपना वजूद बनाए रखने के लिए ये लोग एजेंसीज का इस्तेमाल फिर करेंगे। अपना वजूद बनाए रखने के लिए ये लोग एजेंसीज का इस्तेमाल फिर से करेंगे, धन का इस्तेमाल फिर से करेंगे, ताकत, डर का इस्तेमाल फिर से करेंगे। मगर कहा जाता है ना कि काठ की हांडी आप कब तक चढ़ाएँगे, आप कब तक लोगों को डराएँगे। वो एक कहावत है, कहानी है दोस्तों, भेड़िया आया भेड़िया आया। आप बार बार डराएँगे, एक पॉइंट के बाद ये डर चला जाएगा। जनता देख रही है, जनता समझ रही है। अभिसार शर्मा 100 में से 5 लोगों तक बेशक पहुँचता हो, मगर वो अपने छोटे से मंच पर आप जैसे लोगों के सामने मुद्दों पर सवाल करता है। वो सवाल जो ये गोदी मीडिया नहीं करता है। जिस दिन गोदी मीडिया ने सवाल पूछने शुरू कर दिए तब अभिसार शर्मा की जरूरत ही नहीं है।
मगर ये गोदी मीडिया वो सवाल नहीं करेगा क्योंकि ये लोग डर पर ऑपरेट करते हैं। ये ढीठ हैं, इनके अपने निजी इंटरेस्ट हैं। अगर इन्होंने सवाल पूछना शुरू कर दिया तो वो तिहाड़ी दोबारा जेल चला जाएगा, वो पापा की परी उसके पति का ट्रांसफर हो जाएगा किसी ऐसी जगह पर जहां से काम करना मुश्किल हो जाएगा। हर किसी में वो हिम्मत नहीं कि परिवार पर निशाना होने के बावजूद सवाल करे। और आप जानते हैं पिछले आठ नौ सालों में मैंने और मेरे परिवार ने कितनी चुनौतियों का सामना किया है और आगे भी कर रहा हूं, करता रहूंगा, परवाह नहीं है। सवाल करूंगा जो मेरा काम है, जो हर पत्रकार का काम होना चाहिए। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।